हेलो एवरीवन और welcome to the Unacademy. दोस्तों आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे कि जून 2024 में कैसे पेपर वन की तैयारी करें और अभी रिसेंटली एग्जामिनेशन हुआ दिसंबर 2023 का, वहां पर जो पैटर्न में हमने चेंज देखा पेपर वन में, जो यूनिट्स में चेंज देखा, आपको पता है कि हर एक यूनिट से पांच क्वेश्चन आने चाहिए और हमारे 50 क्वेश्चन का पेपर वन होता है, 100 मार्क्स का पेपर वन होता है। हर यूनिट के पांच क्वेश्चन का जो अनइवन पैटर्न था वो आपने जून 2023 में भी देखा और दिसंबर 2023 को भी फॉलो हुआ। जहां पर मैथ्स और रीजनिंग के पांच क्वेश्चन आने चाहिए, वहां पर कई सारी शिफ्ट्स में नौ क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, ग्यारह क्वेश्चन तक पूछा गया। तो ये जो चेंजमेंट आ रहा है उसे पैटर्न में चेंज कहते हैं और इससे हम क्या इसको ध्यान रखें ताकि जून 2024 की तैयारी कर पाएं, क्योंकि इस पैटर्न के थ्रू क्वेश्चन के पेपर की डिफिकल्टी बन जाती है। स्टूडेंट का यही कहना, मैंने सेंटर से भी एनालिसिस में देखा कि वहां पर स्टूडेंट की difficulty level, sir data interpretation बहुत टफ आया, मैथ्स का ये सेक्शन बहुत टफ आया, आईसीटी का ये क्वेश्चन टफ आया, सर रीजनिंग की नंबर सीरीज मुझे समझ में नहीं आ रही थी। तो इन सारे पैटर्न्स को हम कैसे टैकल करेंगे और जून 2024 में अपना सिलेक्शन कैसे Unacademy के साथ मिलकर इंश्योर करेंगे, यही चीज मैं आज आपसे बात करने वाला हूं, राइट। तो दोस्तों हमने ये पैटर्न देख लिया और इसके बारे में खूब स्टडी भी कर रखी है, लेकिन अब बारी जून 2024 की है, कैसे हम इसको टैकल करेंगे, पेपर वन को कैसे स्ट्रॉन्ग करेंगे, क्योंकि जेआरएफ का रिजल्ट आप जानते हो कि जेआरएफ के रिजल्ट में एक परसेंट से कम बच्चा जेआरएफ को क्रैक करता है और वहां पे पेपर वन इतना खास बन जाता है कि वहां पे स्कोर करना ही करना है, 50 क्वेश्चन में 35 क्वेश्चन के पास पहुंचना ही पड़ेगा जेआरएफ को पहुंचने के लिए, क्योंकि डे बाय डे हमारा कंपटीशन का लेवल इंक्रीज करता जा रहा है। जो बच्चे ने जून 2023 में अटेम्प्ट किया था, जिसने दिसंबर 2023 में अटेम्प्ट किया था, वहां से जो बच्चा नहीं सिलेक्ट हो पाया वो फिर से जून 2024 के लिए बैठेगा, तो आपके लिए थोड़ा चैलेंज बढ़ जाता है। But don't worry about it, we are Unacademy, हम लोग आपके लिए खड़े हैं यहाँ पर और डेफिनेटली पेपर वन को इतना स्ट्रॉन्ग करेंगे, पेपर वन प्लस पेपर टू को एक साथ कोलैब करके सिलेक्शन जेआरएफ का इस बार पार कर देना है, राइट। आइए हमें क्या क्या स्ट्रेटजी को फॉलो करना चाहिए। सबसे पहला काम हमें जो फॉलो करना है दोस्तों, हम अपने कंप्लीट सिलेबस की स्टडी नहीं करते हैं, हम वही सिलेबस को स्टडी कर लेते हैं जो हमको हमने पढ़ा होता है या जो हमें इजी लग रहा होता है या जो ऑफिशियली मेंशन है। और एनटीए हमेशा आउट ऑफ द syllabus जाने के लिए पहचाना जाता है, हमेशा जो लिखा नहीं उसके बाहर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे हमें सबसे पहले क्या करना होगा, इंटायर सिलेबस को कवर करना होगा, राइट। इंटायर सिलेबस को पूरा, क्योंकि अभी आपके पास दोस्तों छह महीने का पूरा टाइम बाकी है। अब इस छह महीने के टाइम को कैसे यूटिलाइज करना है, सबसे पहले हमको छह महीने में एक मंथ टारगेट करना पड़ेगा, अराउंड तो हमें फरवरी को टारगेट करना पड़ेगा कि पेपर वन का जो सिलेबस है उसका पचास परसेंट हम यहाँ पे पूरा कर लें, पचास परसेंट यहां पर सिलेबस को पूरा कर लें पेपर वन के फरवरी मंथ तक। अब इस पचास परसेंट सिलेबस पूरा करने के बाद क्या होगा मेरे डियर स्टूडेंट्स, वहां पर हम अपने revision plus practice session start करेंगे। जब आप हमारे बैचेस में रहेंगे तो ये स्ट्रेटजी को हम फुलफिल फॉलो भी करेंगे। जो अभी हम आपको प्लान डिस्कस कर रहे हैं जून 2024 के स्टूडेंट्स के लिए, वो इसीलिए बता रहे हैं कि जो हम अपने पेड बैचेस होंगे उनमें हम इनको फुलफिल करेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस और स्ट्रेटजी कुछ ऐसी रहे ताकि आप जून 24 का सिलेक्शन और जेआरएफ पार कर पाए। तो पेपर फर्स्ट में हम जो सिलेबस होगा उसका 50% को फेब के मंथ तक पूरा कर लेंगे। अब फेब के मंथ को इसलिए पूरा कर लेंगे ताकि सिलेबस में जो हमारे अंत के चार महीने बच रहे हैं वहां पर बचे हुए 50% को सिलेबस पूरा कर पाए, रिवीजन कर पाए, प्रैक्टिस कर पाए, ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट लगा पाए। क्योंकि स्टूडेंट के साथ एक ड्रॉबैक रहता है, वो ग्रेजुएट तीन साल में दो साल पीजी करने के बाद पांच साल पूरे थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ता रहता है, ये उसका एमसीक्यू का कॉन्सेप्ट नहीं बन पाता है। तो ये, और आपको पता है एनटीए हमारा जो पेपर होता है डेढ़ सौ क्वेश्चन का एमसीक्यू बेस्ड पेपर होता है, तो वहां पर हमें क्या करना होता है, एमसीक्यू सॉल्व करने होते हैं। तो प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है और उसके साथ एमसीक्यू के साथ साथ हमें मॉक टेस्ट का काम करना होता है, राइट। अब हम क्या कह रहे हैं कि हमने सिलेबस को कवर कर लिया, जब 50% को सिलेबस कवर कर लेंगे, यहीं के बाद हम क्या करेंगे, अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। प्रैक्टिस, और जो प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों वो हम लोग अपने पीवाईक्यू के थ्रू करेंगे, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं। क्योंकि जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो उससे हमें आइडिया लग जाएगा कि पिछले एग्जाम पैटर्न्स में क्वेश्चंस कैसे पूछे गए हैं। और जब हम इसकी प्रिपरेशन करने लगेंगे और हमने जो 50% सिलेबस पढ़ा है तो हमको यहाँ से आइडिया भी लग जाएगा कि जो सिलेबस हमने पढ़ा है वो बिल्कुल सही पढ़ा है और वो हमारे कॉन्सेप्ट बिल्कुल माइंड में सेट हो चुके हैं। यहाँ प्रैक्टिस करेंगे तो हमारा कॉन्सेप्ट बनना स्टार्ट हो जाएगा, राइट। फिर तीसरा काम हम यहीं पे करना स्टार्ट करेंगे, मॉक टेस्ट करना स्टार्ट करेंगे। 50% सिलेबस से ही मॉक टेस्ट करेंगे और मॉक टेस्ट से दोस्तों हमको ये आइडिया लग जाएगा कि जो क्वेश्चंस हम अटेम्प्ट कर रहे हैं उसमें हमारा स्कोर कितना आ रहा है, और हर एक मॉक टेस्ट को एनालिसिस करेंगे कि जो स्कोर आ रहा है वो हमारा जितना हमने पढ़ा है उसके अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पता चला हमने जो 50% सिलेबस पढ़ा उसी से क्वेश्चंस गलत हो जा रहे हैं, यानी कि हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़े वो बिल्कुल सही नहीं थे। तो यहाँ पर जब हम ये फरवरी के मंथ में इतना काम कर लेंगे तो इसके बाद हमें मार्च, अप्रैल, मई तीन महीने और बचेंगे, तो रिमेनिंग 50% सिलेबस वहां पर पढ़कर इसको प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देंगे तो सिलेक्शन के हमारे चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे, राइट। अब अगर हम लोग और बात करें दोस्तों कि क्यों हम लोगों को प्रॉब्लम्स आती है जून 2024 के, के एग्जामिनेशन के लिए, ऐसे वो कौन-कौन से चैलेंजेस हैं, क्या सर सिलेबस भी चेंज होगा? एक बहुत बड़ा, आ, एक, एक, एक नोटिफिकेशन आया था एनटीए का कि सिलेबस में बदलाव होगा, तो वहां पर क्या चेंजेस होंगे, क्या इसके लिए सर प्रिपरेशन के दौरान हम किन चीज़ों को ध्यान रखें, या सर कि पुराने सिलेबस के साथ पढ़ें। तो मैं आपको यही एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जो हमारा ओल्ड सिलेबस है पेपर वन का, जिस पर हम आपको पढ़ा रहे हैं अभी, जो हमारा ओल्ड सिलेबस है हमको उसी को फॉलो करना है, ओल्ड सिलेबस को ही फॉलो करना है जून 2024 के लिए। जो उसमें चेंजेस होंगे वो आपके डायनेमिक चेंजेस होंगे, जो इसके करंट अफेयर्स के चेंजेस होंगे वो हम लोग कवर कर लेंगे उसके अपने एंटायर द बैचेस में, राइट। तो ये हो गया हमारे पास क्या ओल्ड सिलेबस का हो गया। तो यही मैंने आपसे डिस्कस किया अभी कि हम कैसे कवर करेंगे सिलेबस को, हम फरवरी के मंथ तक कवर कर लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे और मॉक टेस्ट कर लेंगे, राइट।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है पेपर वन में कि जहां पर बच्चे इतने सारे कोर्स पढ़ने के बाद भी, प्रैक्टिस करने के बाद भी चैलेंजेस आते हैं हमारे पास कि सर डेटा इंटरप्रिटेशन बहुत डिफिकल्ट लगता है, सर मैथ्स और रीजनिंग की प्रैक्टिस नहीं हो पाती है, सर आईसीटी के क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाते, वहाँ पर टाइम कम पड़ने लगता है और मैं ऑप्शन को एलिमिनेट नहीं कर पाता हूँ। तो इसी के लिए दोस्तों हमने एक क्लास भी डिज़ाइन करी आपकी स्पेशल क्लास के रूप में। वहाँ पर इन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉर्ट आउट कर सकते हैं, वहाँ पर एक एक ऑप्शन हमने क्रिएट किया हुआ है पोल फीचर का, राइट। उसमें वहाँ पर आप टाइम लिमिट के साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, आप अपने बेहतरीन टाइम के अंदर एक दिए गए टाइम सेट के अंदर क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे और आपके अंदर ये कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो पाएगा कि यार हमारे ये क्वेश्चन इतने टाइम में सॉल्व हो जाते हैं। तब जब हम ऐसा करने लगेंगे तो हमारी प्रैक्टिस बहुत स्ट्रांग हो जाएगी और हमारा टाइम मैनेजमेंट भी स्टार्ट हो जाएगा। क्या टाइम मैनेजमेंट करना चाहिए सर अगर हम पेपर वन के लिए सर वीकर हैं स्टूडेंट पेपर वन का, सर किस तरह से इसका टाइम मैनेजमेंट करना चाहिए? देखिए, अगर आपको पेपर वन में कुछ भी नहीं आता, आप बिल्कुल बिगिनर हो, आपने अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करी, जून चौबीस आपका पहला अटेम्प्ट होगा, तो मैं कहूँगा पेपर वन पे आप कम से कम अपना डेली दो घंटे का टाइम इन्वेस्ट करिए मिनिमम। और अगर आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा है, आप कुछ नहीं करते, राइट, आप जॉब नहीं करते, आप सिर्फ और सिर्फ आपका टारगेट यही है कि मुझे जून दो हज़ार चौबीस का अटेम्प्ट निकालना है, तो आप दो से तीन घंटे का टाइम इन्वेस्ट करिए, एक घंटा और इंक्रीमेंट कर लीजिए, ठीक है। अब ये दो से तीन घंटा आप सिर्फ पेपर वन पर इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब अगर आप डेली छः घंटे पढ़ना चाहते हैं तो बचा हुआ तीन घंटे आप अपने पेपर टू सब्जेक्ट को भी कवर करना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना पेपर वन इंपॉर्टेंट है, बिकॉज वो सौ क्वेश्चंस का आपका होता है, दो सौ नंबर वहां से भी आते हैं, राइट। तो ये आप दो से तीन घंटे की स्टडी करेंगे डेली, और इस स्टडी में आपको क्या करना है, अपने प्रॉपर नोट्स बनाने हैं। क्या करना है, अपने प्रॉपर नोट्स बनाने हैं, क्योंकि क्या होता है कि हमारे पास नोट्स नहीं होते, एग्जामिनेशन टाइम पे हमें पता ही नहीं किस पेपर हमने क्या पढ़ा, कहां पर कौन से नोट्स हैं, तो ये चीज एक सिंक्रोनाइज नहीं हो पाता, राइट। तो हमें क्या करना है, अपने प्रॉपर नोट्स बनाने आज से ही स्टार्ट कर देना है। ये सोचना नहीं है कि सर मैं कब से तैयारी स्टार्ट करूं, जिस वक्त आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं उसी वक्त से आपको syllabus पढ़ना स्टार्ट कर देना है। सिलेबस के अपने नोट्स बनाने, और नोट्स बनाने के साथ साथ आपको क्या ध्यान रखना है, इन नोट्स को, जैसे आपने कोई भी टॉपिक पढ़ा, मैंने एक रेशियो टॉपिक पढ़ाया, ये दस पेज का पढ़ाया, आपको उसको एक पेज में शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट कर लेना है, एक पेज में उसको शॉर्ट नोट में कन्वर्ट कर लेना है, क्योंकि शॉर्ट नोट्स आपके पास होना बहुत इंपॉर्टेंट है। व्हेन आप जब मॉक टेस्ट देने जाओगे तब आप इन दस पेजेस को नहीं पढ़ोगे, इस एक पेज को पढ़ोगे। और जब एनटीए अपने सिटी इंटीमेशन को अलॉट करता है तो कभी-कभी बच्चों का पेपर बाहर होता है, centre out of the city होता है, तो वहां पर भी आप इन्हीं शॉर्ट नोट्स को लेकर ट्रेवल कर सकते हो और ये आपके रिवीजन में बहुत हेल्पफुल करेंगे। तो क्या करा, डेली दो से तीन घंटे पेपर वन को पढ़ना है, यहाँ पे नोट्स बनाकर उसको शॉर्ट नोट्स करके ऐसे रिवाइज करते चलना है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स।
तो अब हमें यही रणनीति को फॉलो करना है जून 24 के लिए। जो क्वेश्चन यहाँ पे डिफिकल्ट आए थे, क्योंकि आपने पेपर नहीं दिया तो आपको इसका आइडिया नहीं होगा, जिन्होंने क्वेश्चन दिए जिनको बहुत टफ लगे, अब वो दोबारा कैसे प्रिपेयर करें, इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ जून 2024 को शॉर्ट, जून जून 2024 में आपके जेआरएफ को बिल्कुल वन स्टॉप सोल्यूशन लेकर कि कैसे क्लियर करना है, तो कैसे सिलेबस को कवर करना है, ये स्ट्रेटजी है। पचास परसेंट सिलेबस हम फरवरी से पहले पूरा कर लेंगे, उसको प्रैक्टिस करेंगे, उसको मॉक टेस्ट करेंगे, राइट। और कैसे टाइम मैनेजमेंट करेंगे, दो से तीन घंटे डेली पढ़ेंगे, नोट्स बनाएंगे और शॉर्ट नोट्स बनाएंगे और उनको रिवाइज कर रहे होंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स के मन में एक बहुत सारा डाउट रहता है कि सर पेपर वन जो है वो मेरा स्ट्रांग है, सर मेरा थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो वीक रहता है, सर इसमें न्यूमेरिकल पार्ट है जो डीआई है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो मैंने कहा ना कि इसी सिलेबस में हम इसके पार्ट को कवर कर लेंगे, राइट। तो ये हो गया UGC NET June 2024 का। अब आपको इन सारे सिलेबस को जुड़ने के लिए आप हमारे साथ हमारे पेड बैचेस में जुड़ना चाहते हैं और हमारे कोर्सेज को पढ़कर आप अपने जून 2024 के सिलेक्शन को इंश्योर करना चाहते हैं, क्योंकि पेपर में आप पूरा कॉन्सेप्ट पूरा सिलेबस जब तक नहीं पढ़ेंगे मेरे डियर स्टूडेंट, तब तक आपको डेप्थ ऑफ द कॉन्सेप्ट आपको नहीं पता चल पाएगा कि एनटीए क्या क्या पूछता है। इस पूरे बैच में हम कवर करेंगे कि दिसंबर 2023 का क्या पैटर्न रहा, जून 2023 का क्या पैटर्न रहा, उसको जून 2024 में क्या बदलाव हो सकते हैं, उनके उस पैटर्न पे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हर एक टॉपिक को पढ़ने के बाद उसकी प्रैक्टिस करेंगे। आपका एक proper doubt, every fourth session will be the doubt session. There is a one more important point is that कि आपको कुछ नहीं आता है, हम तीन क्लास करेंगे, उसके चौथा क्लास हमारा डाउट सेशन रहेगा ताकि आप अपने डाउट्स को क्लियर कर पाओ। ये सारी चीजें मैं पेड बैचेस में करने वाला हूँ, राइट। तो ये इतना ज्यादा प्लान जो है हमारा जून 2024 में आपके जेआरएफ को निकालने के लिए बहुत ही बेस्ट प्लान है। अगर आप बिगिनर हो, आपने अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करी या आपने पेपर दिया और आपका नहीं हुआ, आप टेंशन में हो कि सर जून 2024 के एग्जाम मैं कैसे निकालूंगा, तो ये बैचेस हमारे जो है आपके सिलेक्शन को 100% इंश्योर करेंगे, राइट। तो आपको एक मेरा कोड यूज करना है, Rajat live, R A J T Rajat, L I V E Rajat live. इस कोड को यूज करने पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा एप्लीकेशन में। अगर आपने अभी तक हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करी, डिस्क्रिप्शन उसका लिंक दे रखा है, उसको डाउनलोड करिए, वहां पर एनरोल करिए, वहां पर एक कोड मांगेगा आपको, एक कोड लगा देना और उड़ी बाबा कर देना, राइट। मिलते हैं अपने पेड बैचेस में, तब तक के लिए शुक्रिया। Thank you so much all of you.